नमस्कार दोपैर के तीन बज चुके हैं और आप देख रहे हैं देश प्रदेश हमारा स्पेशल बुलेटिन चत्तीस गड़ में आज की बड़ी खबरें बताऊंगा मैं पुनीत पाठक और मैं हूँ आपके साथ अकांग्शा पांडे मैं आपको बताऊंगे कि आच देश की बड़ी खबरे क्या हैं बहुत बहुत स्वागत से आप सभी का मैं हूँ आपके साथ अविराशकर मध्यप्रदेश में कौन सी खबरें बनी हैं सुर्खियां बताऊंगा मैं आपको तो अगले आदे घंटे हमारे साथ देश प्रदेश की 30 एहम खबरों को देखे बने रही आईबी सी 24 के साथ पिल्ली में ग्रिह मंत्री और राश्पती से मिलने के बाद बस्तर के आदिवासी रायपुर आ चुके हैं तकरिवन 70 नकसल पीडित और प्रभावित आदिवासी दिल्ली दोरे पर गए थे अपनी समस्याओं से देश को अफगत कराने के लिए वे ग्रिह मंत्री अमिशास से मिले ग्रिह मंत्री ने उनको फिर भरोसा दिया कि अगले दो सालों में नकसल बाद का सफाया होगा राश्पती पवन जाकर राश्पती से भी उनकी मुलाकात हुई है इसके अलावा जंतर मंतर पर एक प्रदर्शन किया है इस पूरे दौरे के दौरान असल में क्या पीडितों क कि स्थती होती है किस तरह वे दो तरफा पार्टों के बीच में पिस्ते आए इसे खुल कर उन्होंने बया किया है आज वे लोटे है प्रदेश वापसी उनकी हो चुकी चले अब रोग करते हैं कुछ देश की खबरों का अंधरप्रदेश के डिपिटी सीम पवन कल्यार ने तिरुबाला के लड़ू प्रसादम में कतत मिलावत को लेकर अपनी 11 जिवसिये प्राश्चित दिक्षा की शिरुवात कर दी है उन्होंने कनक दुरगा मंदर में शु अब दो को राश्च्टी स्तर पर देखने के लिए सनातन धर्म रक्षन वोल्ट की गठन के मांग की थी तो तिरुपती मंदर के प्रसाद विवात के बाद पवन कल्यार जोकी डिप्टी सीम है अंधरप्रदेश के उन्होंने पहले ही गोश्चना कर दी थी कि जिस तरह से ये बहुत बड़ा पाप हुआ है वो उसके प्राश्च्ट के लिए ग्यारा दिनों तक उपवास में रहेंगे और आज से उनके उपवास की किवरत की शुरुआत हो चुकी है तिरूपती मंदिर के प्रसाद विवाद मामले पर घमासान लगातार जारी है कतावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा और पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है पंडित प्रदीप मिश्रा ने इससे साजिश बता है मिश्रा ने का कि कुछ चाल के तहत ये कृत्ट किया गया है वहीं धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने का कि कल तुम्हारे घर में भी मचली का तेल पहुँचेगा धर्म भरष्ट करने वालों को करारा जवाब मिलना चाहिए जो भी कुछ हुआ है तिरुपती में वो ठीक नहीं है भगवांचीरी, बेंकटलाल के परशाद में मचली का तेल मिलाना या चर्वी मिलाना ये उत्तम नहीं है इसमें कही ना कहीं किसी ना किसी तरह से हमारे सनातन धर्म पर गार पोचाने का प्रयास किया गया है और कुछ चाल के तहती ये कारी किया गया है करो या मरो की बारी है भारत पर संकत भारी है विवाद थमता नहीं दिख रहा है प्रसाद को लिकर लगा तार धर्म गुरूं से लेकर पॉलिटिकल पार्टी स्तक वरत उपवास विरोध प्रदर्शन और मोर्चे खोली जा रहे इदर आयपूर में कोईला घुटाला केस में जेल में बन निलंबित सचेव सोम्या चोरसिया को फिर जटका लगा ACBAW विशेश कोट ने चोरसिया की अग्रिम जमान अतियाच का खारिच कर दी सौम्या ने आयसेंदिक मामले में याच का लगाई थी जिसे कोट ने खारिच किया है और बात करते हैं जमू कश्मीर विधान सभा चनाओ की जमू कश्मीर में सिकेंड फेस की 26 सीटों पर कल वोटिंग होनी है और कल 6 जिलों की 26 सीटों पर मतदान होगा और 25,78,000 मतदाता वोट करेंगे और इसमें जमू की 11 सीट और सिंट्रल कश्मीर की 15 सीटों पर वोटिंग होनी है दूसरे फेस में कुल 249 प्रत्याशी चनाओ ये मैदान में है और 131 प्रत्याशी करोड़ पती है और 49 पर क्रिमिनल केस है चनाओ से पहले जमू कश्मीर में सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये गए है पहले चरण का मतदान संपन हो चुका है और इस बार 60 पीसिदी से जादा बंपर वोटिंग जमू कश्मीर वासियों नहीं किया पहले चरण के लिए यह तमाम जितने भी अधिकारी है वो अपनी जितनी भी तयारी है उसे पूरी कर रहे हैं और दूसरी तस्वीर आप देखिए सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम है क्योंकि चनाओ से पहले लगातार हम देखने के आतं की गुस्पैट करने की कोशिश कर रहे है हाला कि सुरक्षा वलों ने उन्हें मूत और चवाब दिया है और दूसरे चरण के मददान से पहले भी सुरक्षा के पुक्ता इंतजामात यहां किये गए है वोपाल के में मोहन कैबिनेट की एक महतपूर बैठक होई बैठक में कई एहम प्रस्तावों पर मुहर लगी है MP में 25 अक्टूबर से MSP पर सोयाबीन की खरीदी शुरू होगी जिसके लिए 25 सितंबर से अक्टूबर तक रेजिस्टेशन कराना होगा 230 वधायकों के लिए नए आवास बनाये जाएंगे नीमच में फोर लेन के लिए 133 करूर रुपए मनजूर किया गया है डेप्टी सीम राजिंद शुकले ने इस फैसलों की जानकारी थे आज कैबिनेट में सोरवे नोपारजन की नीती को मनजूर किया गया है जैसा कि आप जानते हैं कि भारत सरकार ने इसका समर्थन मूल 4,892 रुपए घोशित किया है और कैबिनेट में ये तेंग किया है कि 25 सितंबर से 20 अक्टूबर तक तिसानों का पंजियन होगा और 25 सितंबर से 31 दिसंबर तक इसके खरीदी होगी इदर भिलाई के सुपेला अस्पताल में मारपीट के विरोध में अस्पताल स्टाफ और डॉक्टर्स धरने पर बैठे डॉक्टर्स ने भाजपा निता के बेटे पर दोस्तों के साथ मिलकर मारपीट करने के आरूप लगा है युवा ग्रैसिंग कराने वहां पहुचे थे जहां नर्स और पुलिस जवान के साथ गाली गलोच हो गई पारकिंग स्टाफ से मारपीट की गई, मारपीट का फुटेज है इसके बाद पुलिस ने दो लोगों को एरासत मिलिया, दो अभी भी फरार है केंदुग्रे मंत्री शिवरा सिंग चोहान माफ कीजेगा, केंदुग्रिशी मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने आज किसान संगों के साथ बैठक की अब सिवो हर मंगलवार को किसान संगों के साथ बैठक करेंगे इस बैठोट में किसान संग नहीं किसान संगों ने अपनी मांग सी शिवरा सिंग चोहान का अवगत कराया है बैठो के बाद केंदी कृषी मंत्री ने कहा कि फसलों के MSP के साथ ही 12 पशों के संबंध में भी चर्चा हुई है किसानों की मांग पर विभाग विचार कर रहा है अलग अलग किसान संग्ठरों से बादचीत प्रारब की लगबग पचास प्रमुक किसान नेताओं से आज मैंने भेट की है ने को सुझाओ उनके आए हैं कुछ फसलों के मूली से संबंद थे कुछ फसल भी मायोजना के बारे में हैं जो पसू खोले घूमते हैं उसके कान फसलों के दुखसान के बारे में हैं मैं आफिसर्स की टीम के साथ बैठा था उनको हम वर्क आउट करेंगे और वर्काउट करके उनमें से जो हो सकता है वो करने का प्रियत्त हम करेंगे मद्यप्रदेश में गर्बा पर गदर मचा हुआ है बोपाल में गर्बा पर पूरमंती उश्रा ठाकूर का वयान सामने आए का है कि गर्बा में भी आईडी कार्ड अनिवार होना चाहिए और पैचान के साथ ही गर्बा इस्थल में एंट्री मिलनी चाहिए तो लगातार मद्यप्रदेश में गर्बा को लेकर अब सियासत गर्म हो चुकी है जस्तर से कल हिंदू महासबा बजरंग दल विश्विंदू परिशद में ग्यापन सौपा और इन गर्बों में बकाइदा आधार कार्ड के साथ एंट्री की मांग की और इसी मांग को अब बुरु मंत्री उश्वा ठाको ने भी दोराया है और काय कि पहचान पत्र के साथ ही गर्बास्थल में एंट्री मिलने चाहिए अब खबर महराश के बदलापुर से है इधर आरोपी के एंकाउंटर के बाद लोगों ने जश्वा आया है रेलवी स्टेशन में लोगों ने मिठाईया बाटी कल मासूम से रेप के आरोपी का एंकाउंटर हुआ था शोहर के नामी स्कूल में दो मासूमों के साथ रेप हुआ था 12-13 सतंबर को दो बच्चियां रेप की शिकार हुई थी और आरोपी अक्ष्वे शिंदे को पुलिस ने गिरफतार कर लिया था पुलिस फाइरिंग में दरेंदे अक्ष्वे शिंदे की मौत हुई थी चुक है हर्दा के चीपा बर्थानाक शेतर में एक पांच वर्षी मासूम के साथ आदतन आरूपी ने उसे नदी किनारे बोले गया और दुशकर्म की बारदात को अंजाम दिया जबकि गाउवाले की नजर जब उस पर पड़ी तो आरूपी मासूम को छोड़ कर फरार हुआ मासूम खून से लत्पत पड़ी हुई थी एलाज के लिए अस्पताल पहुचाया गया आरूपी खंडवा जिले कर रहने वाला है और एक महने पहले ही वो जील से चूट कर वापस लोटा है पुलिस आरूपी के तराश में जूटी है जबकि दूसरी खबर मुरैना से है कि आरूपी को पुलिस ने दस घंटे के भीतर ही गिरफतार कर लिया आरूपी के गिरफतारी के बाद लाके में आक्रोश है पराद पंजीवत कर लिया गा है अर्टी को जल्दी से जल्दी गिरबतार और यह आर्टी के सरण देना वाला है उनको भी गिरबतार किया जाए क्योंकि यह दूसरा तीसरा केस है उसके यह हरकत करें इसके बाद में मतलब प्रसासन उसको छोड़ देता है और वो फिर यह अरकत कर लिया गया। आग लगने के बाद दुकान में धमाके शुरू हो गए आसमान में धुए का घुबार दूर से देखा गया। अग जनी की सुचना पुलीस को मिली है अभी मौके पे अपनी फायर ब्रिकेट की टीम भी यहाँ पे आग बुझाने का प्रयास पे है और अभी कोई आग लगने के कारण का भी तक भी पुश्टी नहीं हो पाया। अभी यहाँ पे चोटी मोटी एक आग की घटना हुई थी उसके बाद फिर इसने आग बुझने के बाद फिर से आग जोरों से लगी है। इधर तो प्रदेश में सुमवार राद दो ट्रेनों पर पत्थराव हुआ है। हमें दीजिये अजाज़त नमस्कार।